तो दोस्तों, अगर आप भी anydesk की सहायता से अपने laptop की स्क्रीन को अपने मोबाइल फ़ोन पे देखना चाहते हैं, उसको कंट्रोल करना चाहते हैं, या फिर अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन को अपने laptop पे ओपन करके उसको कंट्रोल करना चाहते हैं, तो आप ये कैसे करेंगे? anydesk इसके लिए बेस्ट सॉल्यूशन है। anydesk टीम व्यूअर के तरीके ही एक यूटिलिटी है जिसकी सहायता से आप किसी भी पीसी, किसी भी laptop को आप रिमोट एक्सेस के थ्रू अपने पीसी पे ओपन करके उसको कंट्रोल कर सकते हैं, उनमें सेटिंग्स कर सकते हैं, कोई भी आपको एप्लीकेशन इसमें इंस्टॉल करना है आप वो कर सकते हैं। करेंगे कैसे लाइव, ये मैं आपको करके दिखा रहा हूँ, देख लीजिए। तो मेरे केस में मेरे पास laptop है जिसकी स्क्रीन मैंने आपके साथ ऑलरेडी शेयर कर दी है, और मेरे पास एक टैबलेट है, इसकी स्क्रीन भी मैंने आपके साथ शेयर कर दी है। दोनों की स्क्रीन आपको दिखाई देने लगी होगी। अब बेसिकली आपको क्या करना है, आपको दोनों में ही, laptop में और अपने मोबाइल फ़ोन पे, दोनों में ही आपको ये यूटिलिटी डाउनलोड करनी पड़ेगी। तो मैं क्या करूंगा, उसके लिए सबसे पहले यहाँ से मैंने अपना क्रोम वेब ब्राउज़र ओपन कर लिया है। आपको सर्च बॉक्स पे जाना है और सिंपली आपको बस anydesk टाइप करना है और सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद सबसे ऊपर दिखाई देगा fast remote desktop application anydesk, आप इस पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आपके सामने ये विंडो आएगा एंड then आप यहाँ से डाउनलोड पे क्लिक करें। डाउनलोड करने के बाद देखिए यहाँ पे डाउनलोड हो गया। बहुत बड़ा नहीं है, तीन चार एम बी का एप्लीकेशन होगा। आप इस पे ऊपर क्लिक करें, क्लिक करने से इंस्टॉल हो जाएगा और इंस्टॉल होके ये आपके सामने ओपन हो गया। ओपन होने के बाद आपका इस पीसी का ये एड्रेस आपको दिखा दे रहा है, ठीक है। अब अगला काम, जिसमें भी आपको इसको एक्सेस करना है या जिसको आपको इसमें एक्सेस करना है, आप उसको ले लीजिए। लेने के बाद सेम चीज़ है, अगर आप मोबाइल फ़ोन पे ये चीज़ करें तो अपना प्ले स्टोर ओपन करें। तो मैं यहाँ से प्ले स्टोर ओपन कर लेता हूँ। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद आपको सिंपली सर्च बॉक्स पे ही टाइप कर देना है anydesk। तो यहाँ से मैं anydesk टाइप करूँगा और टाइप करने के बाद आपको ये एप्लीकेशन दिखाई देगा। आप इसको क्लिक करके इसको डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लें। मेरे केस में मैंने डाउनलोड कर लिया है, इंस्टॉल कर लिया है, तो मेरे में ओपन पूछ रहा है। यहाँ से मैं जैसे ही ओपन पे क्लिक करूँगा, आप जब इसको पहली बार इंस्टॉल करेंगे तो कुछ परमिशन मांगेगा, वो आप जरूर दे दीजिएगा। अब जब मैंने इसको इंस्टॉल कर लिया है तो ऊपर मेरा एड्रेस आ रहा है, नीचे एड्रेस डालने के लिए बोल रहा है। अगर आपको आपके पीसी को अपने मोबाइल फ़ोन पे लाना है तो पीसी में जो एड्रेस दिखाई दे रहा है वो आप यहाँ पे ऐड करें। मैं आपको ऐड करके दिखाता हूँ। तो मेरे पीसी का एड्रेस आपको दिखाई भी दे रहा होगा, मैं डाल रहा हूँ यहाँ पे। इतना यहाँ पे मैंने डाला। इसके बाद ये आपको यहाँ पे बटन दिखाई देगा, आप इस पर क्लिक करें। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो थोड़ा सा आपको वेट करना होगा और आपके laptop पे आपको इस तरीके का विंडो दिखाई देगा। यहाँ से आपको एक्सेप्ट कर लेना है laptop से। जैसे आप एक्सेप्ट करेंगे तो थोड़ा सा आपको वेट करना होगा, आपके मोबाइल फ़ोन पे ये स्क्रीन दिखाई देनी शुरू हो गई। अब यहाँ पे जो कुछ भी होगा वो सारा कुछ आपको आपके laptop पे दिखाई, सॉरी आपके मोबाइल फ़ोन पे दिखाई देता रहेगा। जो भी विंडो ओपन होगी वो आपको यहाँ पे दिखाई देता रहेगा। तो अगर आप चाहें तो आप उसमें कोई भी चेंजेस कर सकते हैं। अब जैसे यहाँ से अगर मैं चाहूँ तो यहाँ पे नीचे आपको दिखाई दे रही है विंडो आइकन, आप उस पर क्लिक करेंगे तो विंडो ओपन हो जाएगा आपका, या फिर सामने वाली स्क्रीन पे जो भी चलता रहेगा वो आपको दिखाई देगा। फीचर के तौर पर और क्या दे दिया है तो आप यहीं पे जब देखेंगे आपको यहाँ पे कुछ बटन्स दिखाई दे रही है। यहाँ से अगर आप उप जाएंगे तो आपको और भी बटन्स दिखाई देंगी, जिनका इस्तेमाल करते हुए आप इनपुट ऑप्शंस को भी यूज़ कर सकते हैं। आप अपने माउस क्लिक को वहाँ पे दिखाना चाहते हैं, आप अपनी कीबोर्ड के इनपुट्स को वहाँ दिखाना चाहते हैं, तो आप यहाँ से उसकी सेटिंग कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ से डिस्कनेक्ट करना चाहूँ तो सिंपली यहाँ पे क्रॉस बटन पे मैं जाके छोड़ दूंगा और ये डिस्कनेक्ट हो गया। अभी मैं आपको यहाँ पे anydesk दिखा देता हूँ, ये हमारा डिस्कनेक्ट हो गया। अब मान लीजिए मुझे क्या करना है, मुझे किसी और का डेटा अपने वाले laptop पे एक्सेस करना है, तो हम क्या करेंगे, उसके लिए हमें उसका एड्रेस चाहिए होगा और उसका एड्रेस हम यहाँ पे ऐड करेंगे आकर। तो वो हम कैसे करेंगे वो भी देख लीजिए। यहाँ पर आपको एड्रेस ऐड करना है वो वाला, तो मेरे मोबाइल फ़ोन का एड्रेस आपको दिखाई दे रहा होगा। मैं यहाँ से four zero six two nine two nine two five यहाँ पे मैं ऐड करूँगा एंड then यहाँ से आपको सर्च बटन दिखाई देता है, आप इस पर क्लिक करें। थोड़ा सा वेट करें और देखते हैं हमारे मोबाइल फ़ोन पे भी पॉपअप आएगा। पॉपअप आ गया है, मैं यहाँ से क्लिक करूँगा और इसको यहाँ से एक्सेप्ट कर लूँगा। थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा आपको, क्योंकि यहाँ पे सात से आठ सेकंड का आपको एक पॉपअप देगा, एक वार्निंग देगा कि आपके डेटा को एक्सेस कर पाएगा। इसके बाद यहाँ से एक्सेप्ट कर ले एंड then यहाँ से एक्सेप्ट कर ले, स्टार्ट now and then क्या होगा, अब आप देखेंगे आपके मोबाइल फ़ोन का डेटा आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। यहाँ से मैं स्वाइप अप करके बंद करूंगा तो आप देखेंगे यहाँ पे भी वो चीज़ क्लियर हो रही है। आप देखेंगे ये डेटा स्पीड पर थोड़ा डिपेंड करता है, थोड़ा सा स्लो हो सकता है प्रोसेस। अब यहाँ से अगर कोई भी चाहे तो डायरेक्टली मैं क्लिक करके उसको ओपन भी कर सकता हूँ और मैं उसको यूज़ भी कर सकता हूँ। तो इस तरीके से anydesk का यूज़ कर सकते हैं आप अपने सिस्टम्स को, अपने मोबाइल फ़ोन्स को एक ही जगह से कंट्रोल करने के लिए। उम्मीद करता हूँ ये बहुत डिफिकल्ट नहीं लगा होगा और आपको समझ भी आ गया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन पे हिट ज़रूर करिएगा, ताकि जैसे ही कोई भी नया वीडियो आता है हमारे एंड से आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए सबसे पहले। आज के लिए इतना ही, बहुत जल्द मिलेंगे, तब तक अपना ख्याल रखिए। Bye bye and take care.